नमस्कार मैं रोहन भेंडे गुडिया ने लिखा है कौन कब कहां किधर का हो जाए शफद इधर लेता रहे और उधर का हो जाए गहलोद और सचिन पाइलेट तीन देन से चार देन से विवाज चल रहा है राजस्थान में इशू क्या है? सचिन पाइलेट कुछ नाराज चल रहा है और उनके नाराजी की जो वजय है वो क्या है तो उनको चीफ मिनिस्टर बनना है अभी उनके पास पोस्ट है डेपिटी चीफ मिनिस्टर का लेकिन मसला इतना ही नहीं है इस घटना में भारतिय जनता पार्टी भी लिप्त दिख रही है ऐसी ही एक घटना चार मेने पहले हुई मध्यप्रदेश में मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार थी कॉंग्रेस के सरकार में जो बड़े कत्के नेता थे जोतिरादिदिस इंदिया उन्होंने रिबेल कि और पीजेपी में चले गए साथ में 222 MLA भी लेके चले गए अब कटना यहां हुई कि उस समय चर्चा यह थी कि हर MLA को 20-25 करोन रुपए बीजेपी ने ओफर कि यह वर्ग दिये बात मैं जो कह रहा हूँ मैं बहुत सिंसिरली कह रहा हूँ उसके बाद सरकार गिर गई भारती जंदापस्टी दोबारा सरकार बनी सिन्धिया गुट के जितने भी नेता थे उनको मंत्रीपत का मंत्रीपत से नवाजा भी गया और बात ये भी चल रहे खबर आ रही है सुत्रों के हवाले से कि वहाँ पे जो अभी री इलेक्शन होगा इन्हीं सीटों पर तो इन सब को टिकिट भी दी जाएगे अब चार ही महने के बाद दूसरी घटना में हम आ रहे हैं जो पिछले तीन दिन से मीडिया में चाही है वो है सचिन पाइलट का कुछ अनबन पैदा होना और उसी चक्कर में कॉंग्रेस की सरकार गिरती दीखना वहीं पर अब तीन पहलू होंगे कल गैलोत सरकार की बैठक थी मंत्रिया उनके जो MLA थे उनकी आज भी है शायद इसके बादे में सोर्सेस ये भी कह रहा है कि कल सचिन पाइलट के भी घर पे बैठक हुई और वहां पे भी 16-17 MLA अविलेबल थे एक और खबर आ रहे हैं सुत्रों की हवालों से पहले ये आ रहे थी कि प्रियंका गांधी इसमें इंटर्वीन करेगी और सचिन पाइलट और गैलोत का जो मन मुटाव चल रहा है उसको मिलाप करेगी शाम होते होते सुत्रों के हवाले से कबर दी ये दी गई कि यह नहीं होगा अब सचिन पाइलट को कोई इंटर्टेन नहीं करेगा सचिन पाइलट जो डिसाइड करेंगे वो देखा जाएगा ये सारे घटनाएं चल ही रही है मीडिया में तीन दिनों से ये सारी चीज़े चल रही है मेरा सवाल ये नहीं है या फिर मैं इस पर ध्यान भी नहीं देना चाहता हूँ कि सचिन पाइलट कहा जाएंगे गहलोत की सरकार बचेगी की नहीं बचेगी और आगे क्या होगा रा सवाल ये नहीं है सबसे पहला सवाल तो यह है कि क्या लोगतंत्र बचा रहेगा चूनी हुई सरकारों को खरीद फरोग करना और उसको गिराना ये कोई बीजेपी का पहला खेल नहीं है बीजेपी ये करते आई है और ये जो हमारे इंडियन पॉलिटिक्स को हमारे भारतिय लोगतंत्र को ये जो कीड लगी है ये इंदिरा गांधी की पैदाईश है इंदिरा गांधी ने ऐसे ही चुनी हुई सरकारों को बरखास किया था और वहाँ पे गवर्नल रूल लगाया था तब से अब तक बदलाव कुछ नहीं हुआ है सवाल यह बनता है कि चुने हुए नेता उनके खरीदने की ख़बर आती है कि इस MLA को इस पार्टी ने इतने रुपए उफर किये जैसे किसी बैल को बैल बाजार में लेके हम खरीदते हैं या बेशते हैं इस प्रकार से जन्रलाइस खबर आ रही है कि MLA को 25 करोड आफर हुआ 20 करोड आफर हुआ हम कितने सीरियस है इस क्वेश्चन को लेके कि हमारे MLA बिक रहे है हमारा लोक तंत्र बिक रहा है नागरीक के हैसियत में हम क्या इस सवाल को देखेंगे या फिर यहां देखेंगे कि बीजेपी कर रहे हैं तो बीजेपी के पक्स के जो लोग है वो उसको देखें शांति से सहलेंगे और जो कॉंग्रेस के रूल में यह होगा तो कॉंग्रेस के सपोर्टर सहलेंगे लोगतंत्र में भूमिकाई जो होती है वो नागरिक की होती है लोगतंत्र का भौणडापन जो है वो नागरिक से ही तै होता है नागरिक अपने अधिकारों के प्रति और अपने कर्तवयों के प्रति कितने जागरुक है इससे तो डिसाइड होगा ना लोगतंत्र अब किसी MLA को खरीदने की ख़वर आ रही है और वो TV पे continuous चल रही है और फिर भी समाज में ऐसी एक शांत स्तितप्रद्ने भावना है जैसे मानो कुछ हुआ ही नहीं है किसी MLA को खरीदना मतलब यह हुआ कि आपने जो वोट उस MLA को दिया था क्योंकि अब दिखिए चुना हुआ जो नेता है वो कैसे होगा चुनके जाएगा तो मेरा आपका वोट उसको होगा अब हम आप जब ओड देते हैं तो कब कैसे देते हैं कि वो किस पार्टी से खड़ा है वो आईडिलोजी किसी की भी अलग हो सकती है किसी की कॉंगरेस के प्रती रुजान वाली हो सकती है किसी के बीजेपी के प्रती लेकिन हम ओड तो वैसे ही देते कि नेता कौन से पार्टी से खड़ा है उनके वादे क्या है वो किस सिद्धान दोपे खड़े है क्या उनके विचार है भविष्य के बारे में उनकी संकल पनाए क्या है इन सारे चीज़ों को हम देख के ही अपना वोड देते हैं और MLA MP चुनके जाते हैं अब जब चुनाव खत्म होने के बाद ये लोग बिना किसी लोग को प्रतिनिधिक जो बैक्राउंड है जैसा उसको सपोर्ट है उसके ही अपने को बेच देते हैं मैं कह रहा हूँ ये बेच देते हैं क्यूंकि ये खबरे है और इस खबरों को धरातल से पूरी पुर्ष्ट भूमी है कि ये सही में पैसे लेके बिके जाते है या फिर खरी दे जाते है तो आपका जो वोट है उसका क्या मतलब हुआ राजनीती में नेता ही सिर्फ कुछ नहीं होता है राजनीती में सबसे important कौन होना चाहिए वह नागरिक जो अपने एक मत से नेता कोई चुनता है लेकिन इन नेताओं ने क्या किया कि नागरिक के जो अधिकार है और नागरिक के जो वैल्यू है वो जीरो कर दी इससे यह हुआ कि अब नेता खुला खेल फरुकाबादी जैसे व्यवार कर रहे है ना उनको कोई चिंता है कि मेरे विचार क्या थे ना उनको इ कुछ भी अशर ही नहीं होता है या फिर लोग सोचते ही नहीं है तो राजिस्तान में जो क्रैसिस चल रहा है मूलता उसका सवाल यह नहीं है कि गहलोज सरकार बचेगी कि पाइलट आएंगे और सबसे एक एहम सवाल है वो सवाल जोती रद्दिति सिंधिया के बारे में भी है और सचिन पाइलट के भी पारे में इन लोगों का कहना है कि हमारे पास बहुत ज़्यादा सपोर्ट से ग्राउंड पे लेकिन हमें जो पोजिशन मिलना चाहिए जो हमें औहदा मिलना चाहिए सरकार में वो मिला नहीं हमारा हुमिलेशन हुआ इसलिए हम पार्टी से कि बात करते हैं जोतिरादिस सिंदिया और सचिन पाइलट दोनों एक ही और राहूल गांदी भी दोनों दोनों तीनों एक ही सतह के एक ही लगवग एक ही उम्र के लोग है इन लोगों को दोनों को सचिन पाइलट और जोतिरादिस सिंदिया को कॉंग्रेस ने लगवग 22 साल साल के उम्र में MLA पत्से नवाजा बाद में ये राज्य मंत्री बने केंद्र मंत्री बने PCC में इनको मेंबर्शिप दी गई इतना सारा उन्होंने सिर्फ 35-36 साल में ही कर दिया तो मुझे एक बताई एक समान्य कार्य करता के लिए क्या यह पॉसिवल है कि 35 30 साल में वह इतनी उचाई तक पहुच जाए इतनी उचाई पहुचने बाद भी इनके मन में यह अगर खयाल आता है कि मेरा हुमिलेशन हो रहा है तो ठीक है आप पक्ष से निकल जाएए जैसा आप कॉंग्रेस पक्ष में है तो कॉंग्रेस से निकल जाएए भारतिय जनता पक्ष में है भारतिय जनता पक्ष में है और अपना खुद का सामराज्य खड़ा कीजिए मैं सामराजी इस वर्ड का इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि हमारे लोकतंत्र की जो बुनियाद है वो वैसी नहीं है जैसी हमारे समिधान निर्माताओने सूची थी यह सामराजी जैसा ही चल रहा है अभी भी चल रहा है उसमें कोई आक मून के बात करने की जरूरत ही नहीं है अगर इनके पास इतना बैक अप है यह अगर कह रहे हैं कि हमारे पास लोगों का सपोर्ट है तो आप खड़ा रही है शरत पवार ने क्या किया था ममता बैनर्जी ने क्या किया था उन्होंने वह कॉंग्रेस से तो निकल गए लेकिन अपनी जो आइडियोजी है उससे कॉंप्रमाइज नहीं किया और अपने अपने पार्टी खड़ी की शरत पवार खुद खड़े रहे ममता बैनर्जी खुद खड़ी रही वायस जगन खुद खड़े र के वहार साचीन पाइलuldade के वाड़े में तो अभी तक कुछ खुला नहीं हुआ कि उनका क्या चल रहा है लेकिन दसुत्य्रअध के बारे में सीधा कहा जाता है उन्हों ने अभी बीच का था कि टाइगर बीच में का था कि ताइगर कि इंदा ही हम पता चला तो यो त्न, द और तमाम सारी विशेशनों संकल्पनाव से नवाज रहे थे उस समय उसी दस दिनों के बाद उन्होंने उसी पार्टी में जॉइन कर लिया तो आप कितने कितने शेर है ये तो सारी देश ने देख लिया आप दो थाली के बैंगान है ये तो प्रू हो गया है सचिन पाइलट क और बीजेपी में जाते है तो यहा समझ जाईए कि हमारे लोकतंतर की कोई बुन्याद ही अब बचने वाली नहीं है। और यह बुनियाद नेताव ने नहीं ढ़ाई है यह बुनियाद नागरित ने ढ़ाई है कूँकि उसने इन नेताव से सवाल ही नहीं पूछा। उन नेताव से उन्होंने यह पूछाई नहीं कि मैं वोर्ड आपको कॉंग्रेस में या फिर आपने जो विचारधारा मुझे चुनाव के समय बताई थी उसके लिए किया है तो आप किस बिना पर यह कर और सबसे इंपोर्टन यह कानून जो है दल बदल कानून जो इसी के लि आप इसे ही चलता रहेगा पहले एमेले खरिदो फिर सरकार कि रहाओ फिर से मैंने के बाद इलेक्शन करो फिर और इस सब से important problem कहां खड़ा होता है सबसे important problem खड़ा होता है लोगतंत्र को और समानिजन को तो आपको और हमें यह सोचने की ज़रत है यह मीडिया का भी भौणडापन है जो मीडिया ऐसे तमाम खरीद परहों की कि खबरों को नॉर्मल चलाता है मीडिया को कोई फरक ही नहीं पड़ रहा है और वैसे भी तो नब्वे प्रतिशन और है प्यापन है।